हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Alok Bajpai. आप लोग जुड़ चुके हैं इस समय इंडिया के number one study channel wifistudy पर। तो आप जल्दी लोग जल्दी से सभी विद्यार्थी आप लोग सेशन को शेयर कर देंगे, सेशन को लाइक कर देंगे और चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर देंगे। और मुझे Unacademy लर्नर ऐप पर आप सभी लोग फॉलो जरूर कीजिए। जब आप फॉलो करेंगे तो मेरी हर एक क्लास का नोटिफिकेशन मिलेगा। आलोक कुमार बाजपेयी के नाम से आप लोग फॉलो करेंगे और जब आप फॉलो करेंगे तो सारी जीएस की क्लासेस, जीके की क्लासेस, हिंदी की क्लासेस सब कुछ आपको मिलने वाला है Unacademy लर्नर ऐप पर। और ये आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन है, ये इसके फीचर्स हैं भैया, सारे लोग देख सकते हैं, बेहतरीन फीचर्स हैं। तो जो भी विद्यार्थी आइकॉनिक या प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं वो सभी लोग एक ही कोड लगाएंगे ए बी सर टेन, और इसके माध्यम से आप सभी लोगों को डिस्काउंट निश्चित रूप से मिलने वाला है। ठीक है भाई, यह है Ask a Doubt by Unacademy, यानी कि Unacademy लर्नर ऐप पर एक नया फीचर है जिसके माध्यम से आप सभी विद्यार्थी क्या कर सकते हो भैया, यहाँ पर अपना कोई भी क्वेश्चन है इमेज फॉर्म में सेंड कर सकते हो, इंस्टेंट उसका आंसर मिलेगा। और कोई भी टेस्ट सीरीज चाहते हैं तो भैया टेस्ट सीरीज यहाँ पर एकदम फ्री ले सकते हैं, चाहे इंग्लिश का है, जीके का है, करंट अफेयर्स का है, कोई भी टेस्ट सीरीज आप लोग यहाँ से ले सकते हैं। और during the session on Unacademy learner app आप लोग रेज हैंड का प्रयोग जरूर किया करो। जब आप रेज हैंड का प्रयोग करते हो तो निश्चित रूप से आप सीधे एजुकेटर से बातचीत कर सकते हो और बहुत सारे प्रश्नों का समाधान भी प्राप्त कर सकते हो। यहाँ पर ये देखिए, सब्सक्रिप्शन जब भी आप करेंगे तो इस तरीके से स्लाइड आएगी, अपने मनचाहा ड्यूरेशन सेलेक्ट करना है, रेफरल कोड बॉक्स में नीचे A B sir ten code लिखना है। यहाँ पर ए बी सर टेन कैसे लिखना है भाई, कैपिटल लेटर ऐसे ये लिखना है code, A B sir ten code लिखना है भैया, और इससे आप लोगों को डिस्काउंट हो जाएगा भाई। कब कैसे, जब अप्लाई पर क्लिक करोगे उसके बाद प्रोसीड टू पे कर दीजिए। पहला सवाल आ गया भाई, निम्नलिखित में से कौन अकबर के दीन ए इलाही का पहला शिष्य था? बहुत महत्वपूर्ण है, दीन ए इलाही का पहला शिष्य कौन था? मानसिंह, टोडरमल, तानसेन, बीरबल। देखो अकबर की स्मिथ तो कहते हैं ये अकबर की मूर्खता थी, स्मिथ का यह मानना है यार ये अकबर की ये मूर्खता थी, लेकिन अकबर ने दीन इलाही धर्म चलाया पंद्रह सौ बयासी में। ठीक है भैया, ये चलाते हैं। और इसके जो पहले शिष्य बनते हैं वो बीरबल, महस दास इनका वास्तविक नाम है। तो ये हिंदू थे, ये पहले हिंदू शिष्य यही बनते हैं भाई। ठीक है, तानसेन के वास्तविक नाम की बात करें तो रामतनु पांडे, ये तानसेन का वास्तविक नाम है। टोडरमल, इन्होंने पंद्रह सौ अस्सी में आईने दहसाला, जिसको हम लोग दहसाला के नाम से जानते हैं, ये व्यवस्था शुरू की है। चूंकि राजस्व मंत्री थे तो इसलिए आपको याद होना चाहिए, जो अकबर के हम लोग कहते हैं नवरत्न, उनमें शामिल थे ये सारे के सारे लोग। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारत छोड़ो आंदोलन का दूसरा नाम क्या था? फटाफट आंसर करोगे भाई। भारत छोड़ो आंदोलन जो है उसका दूसरा नाम क्या था? प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा?
तेजी से आंसर करोगे। भारत छोड़ो आंदोलन का दूसरा नाम भाई क्या था? देखो यार, भारत छोड़ो आंदोलन की अगर हम बात करते हैं तो भारत छोड़ो आंदोलन, इसको अंग्रेजी में क्विट इंडिया मूवमेंट कहते हैं, और इसी में एक स्लोगन भी दिया गया था, करो या मरो। बहुत ध्यान से एक एक क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन देखिएगा, क्वेश्चन निश्चित रूप से फंसेंगे आपके बहुत सारे। अब भारत छोड़ो आंदोलन हुआ कब? तो ये 8 अगस्त 1942 को, इसीलिए इसको बच्चे अगस्त क्रांति के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, करो या मरो का नारा भी इसी आंदोलन के दौरान दिया गया, ये भी आप लोग याद रख सकते हो, क्योंकि यह आंदोलन एक ऐसा आंदोलन था जिसने अंग्रेजों को उखाड़ दिया, अंग्रेजों की चूरें हिल गई। क्यों? हर एक वर्ग, हर एक जाति, हर एक समुदाय ने इस आंदोलन में बढ़ चढ़ के भाग लिया। और ये वही गांधी जी थे जिन्होंने कहा था अहिंसा अगर करोगे तो भैया हमने अपना असहयोग आंदोलन वापस ले लिया। और वही गांधी कह रहे हैं अब समय आ गया डू और डाई, करो या मरो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी नदी पंचनद का हिस्सा है ही नहीं? अब एक कोड आप लोगों को मैंने बताया था JCRBS, बस ये पंचनद है। झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास और सतलज। सिंधु भी पंचनद का भाग नहीं है, सिंधु भी नहीं है पंचनद का भाग। झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलज ये पंचनद का भाग है, तो यानी कि नीलम जो है ये पंचनद का भाग भैया नहीं। अब यहां पर एक चीज याद रखोगे, सलाल परियोजना, दुलहस्ती परियोजना ये चेनाब पर है, और मंगला बांध अगर कभी पूछा जाएगा, मंगला बांध, तो यह मंगला बांध भैया बनाया गया है झेलम नदी पर। ठीक है, रावी पर करतारपुर कॉरिडोर का निर्माण किया गया। रावी नदी पर एक बांध है जिसको हम लोग थीन बांध भी कहते हैं और जिसको रंजीत सागर बांध भी कहते हैं। ठीक है भैया, याद रखिएगा, हर एक प्रश्न में बहुत सारे प्रश्न छिपे हुए हैं, बस यही आप लोग एग्जाम से एक महीने पहले, दो महीने पहले ये अधिक से अधिक करो, हर एक ऑप्शन से क्वेश्चन निकाल के लाओ, तो आप देखिएगा औरों से आप कम से कम पांच प्लस मिनिमम क्वेश्चन रहेंगे जो आपके सिलेक्शन में महत्वपूर्ण रोल प्ले करने वाला है। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। राज्यसभा के सभापति अपना इस्तीफा किसे सौंपते हैं? देखो बड़ा बढ़िया सवाल है, थोड़ा सा घुमा हुआ सवाल है, घुमा हुआ है। अब विद्यार्थी कहेगा राज्यसभा के सभापति, तो मन में आया यार, अगर पढ़ा हुआ होगा तो कहेगा राज्यसभा के सभापति हमेशा एक्स ऑफिसियो, हमेशा एक्स ऑफिसियो जो चेयरमैन रहते हैं, जो चेयरमैन रहते हैं राज्यसभा के, वो तो हमेशा यार वाइस प्रेसिडेंट रहते हैं, एक्स ऑफिसियो चेयरमैन। जब वाइस प्रेसिडेंट हमेशा राज्यसभा के एक्स ऑफिसियो चेयरमैन रहते हैं तो वाइस प्रेसिडेंट अपना इस्तीफा किसको देता है? प्रेसिडेंट को। तो ये भी किसको देंगे यार? प्रेसिडेंट को देंगे। बात समझ में आ गई? इनडायरेक्टली पूछ लिया गया, ये नहीं कहा गया कि उपराष्ट्रपति किसको अपना इस्तीफा देते हैं, क्योंकि उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को, राष्ट्रपति अपना इस्तीफा उपराष्ट्रपति को देते हैं। लेकिन थोड़ा सा घुमा के पूछ लिया, राज्यसभा का स्पीकर अपना इस्तीफा किसको देगा? ठीक है, संसद का मतलब राष्ट्रपति, राज्यसभा, लोकसभा तीनों मिलाकर के संसद हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। किस संगठन को युद्ध का बच्चा कहा जाता है? यूएन, यूएन मतलब United Nation, League of Nations, SAARC, SAARC मतलब South Asian Association for Regional Cooperation, WHO मतलब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इनमें से युद्ध का बच्चा ये बेसिकली जो बनाया था वो बनाया था वुड्रो विल्सन साहब ने। ये वही वुड्रो विल्सन है जिनको लोक प्रशासन का पिता भी कहते हैं, फादर ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, और इनके द्वारा ही लीग ऑफ नेशंस का निर्माण किया गया। तो युद्ध का बच्चा लीग ऑफ नेशंस को कहते हैं। सार्क की स्थापना कब होती है? 1985 में। ठीक है भाई, यूनाइटेड नेशन की स्थापना की बात करेंगे तो 24 अक्टूबर 1945 को यूनाइटेड नेशन की स्थापना होती है। ठीक है भैया, क्लियर हुआ होगा। आगे बढ़ते हैं। ये देख सकते हो लीग ऑफ नेशंस का मैंने पूरा लिखा हुआ है, थोड़ा सा समझ लेंगे। लीग ऑफ नेशंस LON के शॉर्ट में भी कहा जाता है, एक अंतर सरकारी संगठन था जिसकी स्थापना 10 जनवरी 1920 को पेरिस शांति सम्मेलन के बाद में हुई। उसके परिणाम स्वरूप प्रथम विश्व युद्ध को जिसने समाप्त किया था पेरिस शांति सम्मेलन ने, उसके बाद में ही लीग ऑफ नेशंस की स्थापना होती है। यह दुनिया भर में पहला अंतर सरकारी संगठन था जिसका प्रमुख मिशन विश्व में शांति व्यवस्था को बनाए रखना था। ये लीग ऑफ नेशंस के बारे में जान लीजिए। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना भाई कब होती है? 1942, 1927 या आपका 1919 या 1930। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, अंतरराष्ट्रीय श्रम संगठन, जिसका मुख्यालय हम लोग जानते हैं और जिनेवा में है, और इसकी स्थापना 1919 को होती है। 1919 में बहुत सारी डेट, बहुत सारे इवेंट हैं। खिलाफत आंदोलन होता है 1919 में, जलियांवाला बाग आता है 1919 में, रॉलेट एक्ट आता है। ये सब बच्चे 1919 हो जाते हैं। 1930 भी इंपॉर्टेंट है, 12 मार्च 1930 दांडी मार्च, 1927 में साइमन कमीशन बनता है, लेकिन भारत नहीं आता 27 में। भारत कब आता है साइमन कमीशन? 1928 में। 42 में भारत छोड़ो आंदोलन अभी मैंने बताया। क्रिप्स मिशन मार्च 42 में आता है। भारत छोड़ो आंदोलन अगस्त 1942 में शुरू होता है। ये दोनों चीजें याद रखोगे भाई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये देख सकते हो आप लोग यहां पर जिनेवा में इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है। यूएन की एक एजेंसी है जिसका जनादेश क्या है? अंतरराष्ट्रीय श्रम मानकों को निर्धारित करके सामाजिक न्याय, सोशल जस्टिस को बढ़ावा देना है और सब कार्यों देने के लिए उत्साहित करना है। ऐसा नहीं कोई खराब कार्य के लिए, अच्छे कार्यों के लिए उत्साहित करना भी एक उद्देश्य है। ठीक है, 187 कंट्रीज हो जाते हैं। उन्नीस सौ उनहत्तर में आईएलओ के बीच भाईचारे और शांति में सुधार के लिए नोबेल शांति पुरस्कार से भी इसको नवाजा गया था। राजीव गांधी प्राणी उद्यान किस शहर में? सिकंदरा, पुणे, औरंगाबाद या राजस्थान? फटाफट आंसर करोगे। राजीव गांधी प्राणी उद्यान जो है ये भैया कहां पर है आपका? देखो यार मस्त सवाल है। राजीव गांधी प्राणी उद्यान की अगर कभी भी बात करें तो राजीव गांधी प्राणी उद्यान आपका पुणे में है। पुणे मूला और मूठा नदियों के बीच में। सिकंदरा में अकबर का मकबरा है। औरंगाबाद में औरंगजेब की पत्नी राबिया उद दुरानी का मकबरा है। औरंगाबाद के एयरपोर्ट का नाम छत्रपति संभाजी महाराज एयरपोर्ट है, शिवाजी नहीं, छत्रपति संभाजी महाराज एयरपोर्ट औरंगाबाद। राजस्थान भारत में सबसे अधिक क्षेत्रफल वाला राज्य कौन सा है? तो राजस्थान हो जाता है। इंडियन बैंक का हेडक्वार्टर क्या है? इंडियन बैंक की जब भी हम लोग बातचीत करते हैं तो इंडियन बैंक का हेडक्वार्टर कहां पे है? चेन्नई में। ठीक है, चेन्नई मद्रास से नाम हुआ था, मद्रास का नाम था पहले मद्रास, चेन्नई का बाद में चेन्नई नाम हो गया। अब चेन्नई किस नदी के किनारे अगर कभी भी पूछा जाएगा तो आप कह सकते हैं और कूवम नदी के किनारे स्थित है। ठीक है, बेंगलुरु किस नदी के किनारे अगर पूछा जाएगा तो आप कहोगे यार वृषभावती नदी के किनारे स्थित है। बेंगलुरु शहर की स्थापना किसने की? केम्पेगौड़ा ने, जिनके नाम पर वहां के एयरपोर्ट का नाम है। उसी एयरपोर्ट को स्काईटेक्स अवार्ड से मध्य एशिया का बेस्ट एयरपोर्ट का अवार्ड भी दिया गया था। कलकत्ता में सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा है। कलकत्ता की अगर बात करते हैं जॉब चार्नॉक ने स्थापित किया था, याद रखना चाहिए भाई। ठीक है, और इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ है? बेंगलुरु। सिलिकॉन सिटी किसको कहते हैं? बेंगलुरु को। नेक्स्ट क्वेश्चन, दलखाई नृत्य किस राज्य में है, में होता है या किस राज्य से संबंधित है? आसाम, केरला, उड़ीसा या मणिपुर। दलखाई, देखो जब डांसेस की बात आती है तो बहुत सारे डांस है। असम याद करो, एक फंसेगा डांस, बिहू, सत्तारिया, अंकिया नाट, बुगरम्बा, खेल गोपाल, नट पूजा, महारास, ये सब कहां के हो गए? असम के हो गए। एक फंसेगा जरूर, याद रखिएगा। National park wild life sanctuary भी असम के बहुत पूछे जाते हैं। काजीरंगा, मानस, सोनाई रूपा, गर्म पानी, काजीरंगा, मानस, सोनाई रूपा, गर्म पानी, ये सब असम के national park wild life sanctuary पूछे जाते हैं। केरल की बात करते हैं, सबरीमाला मंदिर है, शांत घाटी है केरल में, सबसे अधिक लिंगानुपात है, सबसे अधिक साक्षरता है केरल में। उड़ीसा की बात करते हैं, भीतरकनिका अभ्यारण्य, सिमलीपाल अभ्यारण्य, गहीरमाथा अभ्यारण्य कहां पर? उड़ीसा में है। और दलखाई नृत्य भी कहां पर होता है? उड़ीसा में है। इसके अलावा अगर कभी भी पूछा जाएगा आपसे घुमरा, तो घुमरा भी भैया उड़ीसा में। मणिपुर में लोकटक झील है, मणिपुर में केबुल नामझाओ ये पार्क भी है और यहां पर लोकटक झील भी है, याद रखना है आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सबसे बड़ा निजी बैंक, प्राइवेट सेक्टर का सबसे बड़ा बैंक कौन सा है? प्राइवेट सेक्टर के सबसे बड़ा बैंक की बात पूछी जाएगी तो एचडीएफसी बताओगे। दूसरे नंबर पर पूछा जाएगा तो आईसीआईसीआई, तीसरे नंबर पर पूछा जाएगा एक्सिस। लेकिन टोटल वर्थ कैपिटल के हिसाब से अगर हम देखें तो आईसीआईसीआई संपत्ति के मामले में तो भारत का सबसे बड़ा है, संपत्ति के मामले में, ठीक है। और संपत्ति और बाजार पूंजीकरण दोनों में पूछा जाए तो आप एचडीएफसी बताओगे, क्योंकि जब भी कभी पूछा जाएगा सबसे बड़ा तो एचडीएफसी बताओगे, क्योंकि दोनों चीजें ऐड होंगी। अगर मान लीजिए स्पेसिफिक दिखाओ लिखाओ संपत्ति के मामले में तो आईसीआईसीआई लगाओगे तब भी आपका सही होगा, लेकिन केवल लिखा हो सबसे बड़ा प्राइवेट सेक्टर का तो एचडीएफसी लगाना है, ठीक है। अशफाक उल्ला खां प्राणी उद्यान का निर्माण कहां किया जा रहा है? लखनऊ, कानपुर, गोरखपुर या गोंडा? देखो इस समय यूपी में चुनाव का माहौल है, जानते हैं सारे लोग, तो बड़ा उद्घाटन हो रहा है, बड़ी सारी चीजें एकदम चेंज हो ही रही हैं, बहुत ज्यादा हर पार्टी अपना जोर लगा रही है। तो कुछ शहरों की हम लोग यात्रा कर लेते हैं यहाँ पर। अशफाक उल्ला खान ये वही हैं जिनको काकोरी डकैती कांड में पकड़ा गया था, ये वही क्रांतिकारी हैं, ये पकड़े गए थे भाई। अशफाक उल्ला खान, ठाकुर रोशन सिंह, पंडित रामप्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लाहिड़ी, इन सभी लोगों को फांसी की सजा हुई थी और एचआरए संगठन समाप्त हो गया था। आजाद भाग गए थे, फिर चंद्रशेखर आजाद जी ने एक और नया संगठन बनाया क्रांतिकारियों का दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में, जिसका नाम अब अरुण जेटली मैदान हो गया है। एचएसआरए बनाया था, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन बनाया था। और ये जो निर्माण किया जा रहा है ये गोरखपुर, गोरखपुर आपका राप्ती नदी के किनारे है। किसके किनारे? राप्ती। लखनऊ की अगर बात करेंगे, गोमती नदी है, ठीक है, एशिया का डीएनए बैंक है, railway का हेल्थ एटीएम है, अटल बिहारी वाजपेयी इकाना स्टेडियम है, सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट है, नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट है, आसफुद्दौला जी का द्वारा बनाया गया कौन सा है? बड़ा न, बड़ा इमाम बाड़ा है। तो ये सब लखनऊ में भाई, याद रखना है, ठीक है, क्लियर है। कानपुर की बात करेंगे, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान याद रखना कानपुर में, कृत्रिम अंग निर्माण निगम याद रखना कानपुर में, नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट याद रखना कानपुर में, ठीक है भाई, गंगा नदी के किनारे कानपुर स्थित है। अगला सवाल, रानी पद्मावती स्मारक कहां बनाया जाएगा? रानी पद्मावती स्मारक का जो निर्माण है वो बच्चे कहां पर किया जाएगा? तुरंत आंसर कीजिएगा, भोपाल, इंदौर, मुंबई या जयपुर। देखो भाई, रानी पद्मावती का जो निर्माण किया जाएगा स्मारक का वो भोपाल में। भोपाल के हवाई अड्डे का क्या नाम है? राजा भोज हवाई अड्डा। भोपाल किस नदी के किनारे है? बेतवा। और भोज सागर ताल झील कहां पर है भैया? ये भोपाल में ही है। भारत भवन कहां है? भोपाल में ही है। सब भोपाल में है सारी चीजें। इंदौर को मिनी बॉम्बे कहते हैं, क्या बोलते हैं? मिनी बॉम्बे कहते हैं। सुमित्रा महाजन जो कि लोकसभा की दूसरी महिला स्पीकर रही हैं, लगातार आठ बार यहां से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रही हैं इंदौर की, ठीक है, याद रहेगा भाई। इसके बाद में मुंबई की बात करते हैं, गेराल्ड ओंगियार ने बनाया। और गेटवे ऑफ इंडिया कहां पर स्थित है भैया? मुंबई में। जयपुर सवाई राजा जयसिंह द्वितीय के द्वारा स्थापित। जयपुर को पिंक सिटी भी कहते हैं। सांभर झील कहां पर स्थित है? जयपुर के पास में ही सांभर झील भी स्थित है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हरिवंश राय बच्चन के नाम से, हरिवंश राय बच्चन जी के नाम से किस देश में चौराहे का नाम रखा गया है?
हरिवंश राय बच्चन मशहूर फिल्म अभिनेता अमिताभ बच्चन जी के पिताजी, और एक बहुत अच्छे कवि भी थे, बहुत अच्छे लेखक भी थे। और इन्होंने दस द्वार से सोपान तक, ठीक है, नीड़ का निर्माण क्यों, मधुशाला, मधुबाला, मधुकलश, ये सब रचनाएं हैं। इनके नाम पर पोलैंड में चौराहे का नाम रखा गया। पोलैंड की कैपिटल क्या है भैया? वार्सा है। ठीक है, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। खीरगंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? खीरगंगा असम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर या हिमाचल प्रदेश? फटाफट आंसर करोगे भाई। खीरगंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है ये आपका कहां पर स्थित है अगर पूछा जाएगा तो खीरगंगा राष्ट्रीय उद्यान है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? तो ये आपकी शिमला है। हिमाचल प्रदेश की राजधानी क्या है भैया? शिमला है। मणिपुर की राजधानी क्या है? इंफाल है। अरुणाचल प्रदेश ईटानगर, असम दिसपुर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हाल ही में कौन सा देश चेहरे का सत्यापन करने वाला पहला देश बना था? तो पहला देश जो बना था वो भैया सिंगापुर। एशिया का सबसे नगरीकृत देश है। ली सिंग लुंग यहाँ के प्रधानमंत्री हैं, हलीमा याकूब यहाँ के राष्ट्रपति हैं, याद रखना है भाई। ठीक है, सारे लोगों को याद रहेगा। श्रीलंका की जो कमर्शियल कैपिटल है, जिसको हम लोग कहते हैं श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे, जो यानी कि अपडेटेड कैपिटल है, उसको कमर्शियल कैपिटल के रूप में हम लोग जानते हैं। ऑस्ट्रेलिया एक द्वीप भी है, एक सॉरी एक महाद्वीप भी है और एक कंट्री भी है। और ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल कैनबरा, जो कि ऑस्ट्रेलिया के न्यू साउथ वेल्स राज्य में स्थित है। आगे बढ़ जाते हैं। अल्बानिया में किस दिन को मदर टेरेसा दिवस के रूप में मनाते हैं? बेसिकली अल्बानिया में ही मदर टेरेसा का जन्म हुआ था। मदर टेरेसा 1979 में नोबेल प्राइज, 1980 में भारत रत्न से नवाजी गई। इनके जन्म दिवस अल्बानिया में उनतीस उन्नीस अक्टूबर को मनाया जाता है। 27 सितंबर को पर्यटन दिवस, 24 अक्टूबर को यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन दिवस, 23 दिसंबर कल था भारत के पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह साहब का जन्म दिवस भी था। ये पॉइंट याद रखिएगा। पुलिस स्मरण दिवस कब मनाते हैं? तो पुलिस स्मरण दिवस बच्चे हम लोग मनाते हैं 21 अक्टूबर को। 8 अक्टूबर को वायुसेना दिवस, 1 अक्टूबर को अंतरराष्ट्रीय कॉफी दिवस, अंतरराष्ट्रीय वृद्धजन दिवस, 24 अक्टूबर अभी मैंने आपको बताया था। भारतीय अक्षय ऊर्जा दिवस कब मनाते हैं? तो अक्षय ऊर्जा दिवस भाई मनाते हैं 20 अगस्त को। ठीक है, कब मनाते हैं? 20 अगस्त को। नेल्सन मंडेला दिवस 18 जुलाई को। 7 अगस्त को राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस, इसी दिन नीरज चोपड़ा जी ने टोक्यो ओलंपिक में गोल्ड मेडल भारत को दिलाया था, तो इसीलिए 7 अगस्त को नेशनल हैंडलूम डे भी मनाते हैं। राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस भी 7 अगस्त को ही मनाया जाता है। तो ये सवाल आपका बनेगा भाई जरूर। मेरी बात समझ में आ रही है? हाँ या ना? एक बार सारे लोग बताएंगे भाई जल्दी से। निम्नलिखित में से कौन गौतम बुद्ध के समकालीन थे? देखिए गौतम बुद्ध की बात करेंगे तो गौतम बुद्ध शाक्य कुल से संबंधित थे पिता का नाम हम लोग जानते हैं शुद्धोधन था, माता का नाम महामाया था, मौसी जी का नाम प्रजापति गौतमी था, पुत्र का नाम राहुल था, ये सब जानते हैं। घोड़े का नाम कंथक था, सारथी का नाम चिन्ना था, सारी चीजें हम लोग ये जानते हैं। ठीक है, ये समकालीन थे महावीर स्वामी के। महावीर स्वामी जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक। वैसे संस्थापक कौन थे? ऋषभदेव। तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ, जिनका प्रतीक चिन्ह एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, सांप का फन इनका प्रतीक चिन्ह था। चंद्रगुप्त मौर्य जैन धर्म के अनुयायी थे। अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन संत भद्रबाहु के साथ श्रावण बेलगोल चले जाते हैं, वहां पर संलेखना विधि से अपने प्राण त्यागते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, जलाली सिक्का किस शासक के द्वारा जारी किया गया था? अभी हमने बताया था एक ट्रिक में, तो जाली जो जलाली सिक्का था वो भाई चौकोर चांदी का सिक्का था, ये अकबर ने जारी किया था। किसने? अकबर ने जारी किया था। अद्दा और बिक सिक्के इनके थे। बहलोली सिक्का किसका था? बहलोल लोधी का। अद्दा और बिक फिरोज शाह तुगलक के थे। अगला सवाल है भाई, पंद्रह सौ बावन में कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम स्टार्ट किया था, यह किस देश की तकनीकी सहायता से स्टार्ट किया गया था? फटाफट आंसर करोगे भाई। उन्नीस सौ बावन में सामुदायिक विकास कार्यक्रम का प्रारंभ किस देश की तकनीकी सहायता से किया गया? चीन, अमेरिका, रूस या ब्रिटेन? जब भी पूछा जाएगा तो आप इजीली कहोगे यार अमेरिका। ठीक है भाई, याद रहेगा। कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम यूएसएसआर से क्या लिया गया? यूएसएसआर नाम था पहले इसका, मौलिक कर्तव्य लिया गया था। ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के लिए न्यूनतम आयु क्या है? हम जब भी सुप्रीम कोर्ट के बारे में पढ़ते हैं, आर्टिकल नंबर 124 में सुप्रीम कोर्ट का प्रावधान, जब भी हम लोग पढ़ते हैं तो एक बात पढ़ते हैं यार कि सुप्रीम कोर्ट के जज पैंसठ वर्ष से अधिक आयु के नहीं होने चाहिए, लेकिन मिनिमम का कहीं कोई प्रावधान नहीं है, तो याद रखिएगा मिनिमम कोई भी आयु नहीं है। पैंतीस साल गलत है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल बनने के लिए मिनिमम आयु पैंतीस साल है। ठीक है ना, ये होगा ना ये होगा। सही उत्तर क्या है भाई? न्यूनतम आयु का निर्धारण नहीं है, अधिकतम कह दिया गया यार पैंसठ वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए बस। ठीक है भाई, तो ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हमने डिस्कस किए। आप लोग अधिक से अधिक सेशन को शेयर कीजिएगा और सब्सक्रिप्शन जरूर लीजिए, प्लस कोर्स पर जुड़िए और जल्दी से जल्दी सिलेक्शन लीजिए। A B sir ten code apply करना है कैपिटल लेटर में। अगर आपको लगता है कोई भी कंटेंट इनअप्रोप्रिएट है तो नीचे एक लिंक दिया गया था, आप लोग उस पर फिल कर सकते हैं। और 26 दिसंबर को एक आप लोगों का कॉम्बैट है, तो इसमें भैया इनरोलमेंट कर लोगे सारे लोग। ए बी सर टेन कोड लगा करके इनरोलमेंट कीजिए, एकदम फ्री में इनरोलमेंट होगा। सेशन अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, जबरदस्त तरीके से शेयर कीजिएगा और चैनल को बच्चे सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके, थैंक यू एवरीवन, जय हिंद।